नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको मैच से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूंगा, जिसके मदद से आप एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब होंगे। After toss, pitch report, playing 11, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सभी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। इस चैनल पर मैं हर रोज़ इंपॉर्टेंट मैच को डिटेल्स एनालिसिस करके कवर करता हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली प्रेडिक्शन देता हूँ, जिसके मदद से आप ना सिर्फ स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। शुरुआत करते हैं टाटा आईपीएल 2023 की ट्वेंटी सेवेंथ मैच प्रेडिक्शन, जो खेला जाने वाला है पंजाब किंग्स और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के बीच में ट्वेंटी अप्रैल तीन बजकर तीस मिनट पर। ध्यान दीजिएगा, तीन बजकर तीस मिनट पर मैच स्टार्ट होने वाला है। कहाँ पर? Punjab cricket association Bindra stadium Mohali पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। मोहाली पर जो पिच रहता है ना, वो जनरली बैटिंग पैराडाइज विकेट रहता है। यहाँ पर बहुत ही हाई स्कोर आपको देखने को मिल जाएगा, 190 टू 200 प्लस इजीली फर्स्ट इनिंग्स में आपको रन देखने को मिल जाएगा। अगर बैट्समैन खुद से कुछ गलती ना करे तो थोड़ा फ्लैट सरफेस रहने वाला है, मतलब बैट्समैन को ज़्यादा एडवांटेज रहने वाला है इस पिच से। इसीलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा टीम में बैट्समैन के ऊपर फोकस कर सकते हो और पेसर के ऊपर ज़्यादा आप फोकस कर सकते हो एज़ कंपेयर टू स्पिनर। यहाँ पर अभी तक इंटरनेशनली सिक्स मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने दो और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने चार बार मैच ओन किया है। फर्स्ट इनिंग्स की एवरेज स्कोर की बात करें तो इंटरनेशनली 183 है, हाईएस्ट स्कोर इंडिया की है 208 और साउथ अफ्रीका की लोएस्ट स्कोर है। आप स्कोरिंग पैटर्न भी देख सकते हो, डोमेस्टिक का भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। यहाँ पर डोमेस्टिक लीग 56 मैच खेला गया था, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने 24 और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने 32 टाइम्स मैच ओन किया है। फर्स्ट इनिंग्स की एवरेज स्कोर की बात करें तो डोमेस्टिक की 166 है, हाईएस्ट स्कोर चेन्नई की है 240 और लोएस्ट स्कोर डीसी की है। आप स्कोरिंग पैटर्न भी देख सकते हो, पिच के बारे में आपको और करीब से समझ में आ जाएगा। आप देख लेते हैं रिसेंट कुछ मैच का रिकॉर्ड इस वेन्यू के ऊपर। इस साल आईपीएल में पंजाब और जीटी के बीच में एक मैच खेला गया था, जहां पर पंजाब ने 153 किया था। मैं आपको पहले ही बोला था, अगर बैट्समैन खुद से कुछ गलती करे तो आपको लो स्कोर देखने को मिल जाएगा। फिलहाल पिच तो सही था, लेकिन पंजाब ने कोलैप्स कर गया था और पंजाब के पास सिर्फ एक ही बैट्समैन है, शिखर धवन, मतलब और राजा मैथ्यूस और थोड़ा थोड़ा करके स्कोर कराते हैं, लेकिन उतना भी मतलब इन्फॉर्म बैट्समैन नहीं है, इसलिए पंजाब का थोड़ा दिक्कत आ सकता है इस पिच के ऊपर। और जीटी ने वो रन आसानी से चेज कर दिया था, आप देख सकते हो। टोटल पेसर ने आठ विकेट चटकाया था और स्पिनर ने सिर्फ दो विकेट चटकाया। पंजाब और केकेआर के बीच में पहला जो मैच खेला गया था इस स्टेडियम के ऊपर, वहाँ पर पंजाब ने पहले बैटिंग करते 191 किया था, लेकिन केकेआर ने वो रन मतलब चेस कर देता, लेकिन बारिश के चलते वो मैच अ, मतलब केकेआर ने हार गया था सोलह ओवर में। लेकिन अगर पूरा मैच खेलने को मौका मिलता है तब शायद केकेआर वो रन चेज कर देता।
उस मैच में पेसर ने टोटल आठ विकेट चटका और स्पिनर ने सिर्फ चार विकेट चटका दिया। और ये इंटरनेशनल मैच का रिकॉर्ड है, आप देख सकते हो। मतलब कुल मिला के आपको 192 200 रन इजीली रन देखने को मिल जाएगा। अब देख लेते हैं पंजाब और बेंगलोर के बीच में हेड टू हेड रिकॉर्ड। यहाँ पर आपको कुछ नाम कॉमन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको धवन का नाम बार बार देखने को मिल जाएगा, मैक्सी का नाम आपको बार बार देखने को मिल जाएगा, फैब का नाम आपको देखने को मिल जाएगा और विराट का नाम भी आपको बार बार देखने को मिल जाएगा। फिलहाल आप देख लेते हैं पंजाब की possible playing eleven with recent form. Atharva के साथ आपको सिमरन सिंह को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। अथर्व का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो ठीक ठाक है, लेकिन पिछले मैच में डक पर आउट आउट हो गया था। सिमरन सिंह का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक तो है, पहले दो मैच में अच्छा खासा स्कोरिंग किया था, लेकिन पिछले तीन मैच से फ्लॉप हो गया था। और ये अक्सर हिट और मिस टाइप का प्लेयर है, आप सभी लोग जानते हो। हर बॉल को हिटिंग करने जाता है और हिटिंग करने चक्कर में आउट भी हो जाता है और अगर मिस हिट भी होता है तब भी बाउंड्री होने का संभावना होता है, क्योंकि ये पावर प्ले में बैटिंग करने आता है। मैथ्यू शॉर्ट नंबर तीन पर बैटिंग करते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। पिछले दो मैच में डिसेंट स्कोर करके दिया और एक आध बार बॉलिंग भी कर लेता है, इसलिए मैथ्यू शॉर्ट एक हमेशा इंपॉर्टेंट पिक रहता है। हरप्रीत सिंह का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, उतना भी खास नहीं है, आप चाहो तो पिक कर सकते हो स्मॉल लीग में। सिकंदर राजा का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, आप देख सकते हो। पहले दो मैच में कुछ खास नहीं कर पाया, लेकिन पिछले मैच में 57 रन के साथ एक विकेट चटका दिया और बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। सैम कुरन का भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से कहीं ना कहीं से आपको पॉइंट देने ही वाला है, कैप्टन वाइस कैप्टन के परफेक्ट मटेरियल होने वाला है। नंबर सात पर आपको जीतेश शर्मा को बैटिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। जीतेश का फॉर्म कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है, पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था, लेकिन उससे पिछले मैच में 25 किया था, आपको कुछ खास पॉइंट नहीं देने वाला है। और विकेट कीपर सेक्शन से भी आपको एक आधा पॉइंट मतलब कैच फैच लपक के दे सकता है, अगर आप चाहो तो पिक कर सकते हो। शाहरुख खान का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक तो है, लेकिन बहुत ही नीचे बैटिंग करने आता है। इसके पास अच्छा खासा हिटिंग एबिलिटी है, बहुत ही अच्छा हिटिंग कर लेता है। पिछले मैच में आपने देखा था। हरप्रीत बर का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, एक एक करके विकेट चटका। रावाडा का भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, पिछले दो मैच में तीन विकेट चटका दिया। अर्शदीप सिंह का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, आप देख सकते हो सारे के सारे मैच में एक दो तीन करके विकेट चटकाया, मतलब एक भी ऐसा मैच नहीं है जहाँ पर अर्शदीप ने विकेट नहीं चटकाया। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो पंजाब की तरफ से आपको राबाडा और सैम कुरन को पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। डेथ में अर्शदीप सिंह का कंफर्म है, सैम कुरन के साथ कागिसो राबाडा भी आ सकता है। इम्पैक्ट प्लेयर के थ्रू राहुल चार आ सकते हैं, लेकिन फॉर्म कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है राहुल चार का और ईच पिच से कुछ खास मदद नहीं मिलने वाला है। नाथन सील अगर खेलता है तो मास्टर पिक होने वाला है, इनफॉर्म प्लेयर है। पिछले मैच में सिर्फ एक मैच में विकेटलेस गया था, लेकिन ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटकाया, आप देख सकते हो। और शिखर धवन मुझे लगता है इस मैच में खेलने वाला है। अगर धवन खेलते हैं तो अथर्व के जगह आपको देखने को मिल जाएगा। धवन अगर खेलते हैं तो मास्टर पिक होने वाला है, आंख बंद करके इसको पिक कर लेना, इनफॉर्म प्लेयर है।
आप देख लेते हैं बेंगलोर की possible playing eleven with recent form. Du Plessis के साथ आपको विराट कोहली को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। डुप्लेसिस का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है और पिछले मैच में 62 रन की एक आउटस्टैंडिंग नॉक खेला था। डुप्लेसिस मास्टर पिक होने वाला है। विराट कोहली का भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, लेकिन पिछले मैच में छः रन पर आउट हो गया था, लेकिन ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में अच्छा खासा स्कोरिंग किया है। लोमरोर का भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक तो है, लेकिन पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था। मैक्सी का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, पिछले दो तीन मैच में काफ़ी अच्छा मतलब परफॉर्मेंस करके दिया। शहबाज अहमद का भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, लेकिन उतना भी खास नहीं है। डीके का फॉर्म काफ़ी बेकार चल रहा है, हालांकि पिछले मैच में 28 किया था, लेकिन अब डीके को स्मॉल लीग में ड्रॉप कर सकते हो। एक मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में सिंगल डिजिट पर स्कोरिंग किया है। प्रभु देसाई का भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, लेकिन उतना भी खास नहीं है। पार्नेल का भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में एक दो करके विकेट चटका। हसरंगा विकेट टेकिंग बॉलर है, चाहे पिच क्यों ना हो, हसरंगा हर मैच में ही एक आधा विकेट चटका लेता है। हर्षल पटेल ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है, लेकिन इकोनॉमी रेट बहुत ही ज़्यादा है। आप चाहो तो पिक कर सकते हो हर्षल पटेल को। सिराज का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है और ओडीआई में नंबर वन बॉलर है। ओपनिंग बॉलर की बात करें, सिराज के साथ आपको will Parnell को देखने को मिल जाएगा। डेथ में हर्षल पटेल के साथ आपको विजय कुमार को देखने को मिल जाएगा, जो इम्पैक्ट प्लेयर के थ्रू आ सकता है। पिछले दो मैच में चार विकेट चटका दिया और रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी शानदार है। आप इसको इग्नोर मत कीजिए, हालांकि पिछले मैच में बहुत ही पिटाई हो गया था, लेकिन ये आपको विकेट चटका के दे सकते हैं। इम्पैक्ट प्लेयर के थ्रू करण शर्मा आ सकता है, आकाशदीप सिंह भी आ सकता है और डेविड विली भी आ सकता है। आप देख लेते हैं प्लेयर बैटल। मैं हमेशा बोलता हूँ जो लोग स्मॉल लीग खेलते हैं उन लोग प्लेयर बैटल मत देखिए, क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाओगे। अगर आप चाहो तो देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आप देख लेते हैं टुडे की फैक्टर। डुप्लेसिस का रिकॉर्ड देख लीजिए, इस वेन्यू के ऊपर तीन मैच में 218 रन और 96 हाईएस्ट, इसलिए डुप्लेसिस बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। और पंजाब के खिलाफ रिकॉर्ड देख लीजिए, चौदह मैच में 712 रन और 96 हाईएस्ट और रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी शानदार है इस साल आईपीएल में। मतलब इस वेन्यू के ऊपर भी डुप्लेसिस का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, इस टीम के खिलाफ भी काफ़ी शानदार है और रिसेंट फॉर्म तो काफ़ी शानदार है, इसीलिए डुप्लेसिस आज मस्ट पिक होने वाला है। कैप्टन वाइस कैप्टन के परफेक्ट दावेदार होने वाला है। अर्शदीप सिंह का रिकॉर्ड देख लीजिए, इस वेन्यू के ऊपर चार मैच में छः विकेट चटका दिया, इसलिए अर्शदीप सिंह भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है और ये इनफॉर्म प्लेयर है। राबाडा अगेंस्ट आरसीबी सात मैच में सोलह विकेट, इसलिए राबाडा भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। राबाडा ने विराट कोहली को 35 बॉल के अंदर चार बार आउट कर चुका है और राबाडा ने डीके को 41 बॉल के अंदर चार बार आउट कर चुका है। ये प्लेयर बैटल थोड़ा देखने लायक होगा और राबाडा इनफॉर्म प्लेयर है और आरसीबी के अगेंस्ट भी काफ़ी शानदार रिकॉर्ड है, इसलिए राबाडा भी एक इंपॉर्टेंट भी होने वाला है। आप देख लेते हैं fantasy team wicket keeper section से आपको डीके को देखने को मिल जाएगा, जीतेश शर्मा को देखने को मिल जाएगा और सिमरन सिंह को देखने को मिल जाएगा। फिलहाल डीके को आप ड्रॉप कर दो, स्मॉल लीग में लेने की ज़रूरत नहीं है। आप जीतेश शर्मा को पिक कर सकते हो, लेकिन बहुत ही नीचे बैटिंग करने आता है नंबर छः और नंबर सात पर। लेकिन सिमरन सिंह हिट और मिस टाइप का प्लेयर है, अगर आउट होता है तो पावर प्ले के अंदर ही मतलब चला जाएगा, लेकिन अगर टिक गया थोड़ा एक आध ओवर तो आपको बड़ा स्कोर मार के दे सकते हैं। इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप सिमरन सिंह के साथ इस मैच में जा सकते हो। बैटिंग सेक्शन से शिखर धवन अगर खेलते हैं तो मस्ट पिक होने वाला है। विराट कोहली डुप्लेसिस बहुत इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। अब राजा बक्सा अगर खेलते हैं तो इसको ट्राई कर सकते हो। शाहरुख खान को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, इसके पास अच्छा खासा हिटिंग एबिलिटी है। ऑलराउंडर सेक्शन से ग्लेन मैक्सी बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। सैम कुरान, अब हसरंगा को भी पिक कर सकते हो, अब राजा को पिक कर सकते हो और मैथ्यू शॉर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, क्योंकि ये अच्छा खासा स्कोरिंग भी कर लेता है और एक आध ओवर बॉलिंग भी डाल लेता है, इसीलिए मैथ्यू शॉर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। बॉलिंग सेक्शन से रवाडा, अर्शदीप सिंह बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है और आप सिराज को पिक कर सकते हो, नहीं तो आप हर्षल पटेल को भी पिक कर सकते हो। फिलहाल इन दोनों में से किसी एक को पिक करना। आप विल बर्नेल को भी पिक कर सकते हो। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो आप विराट को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। डुप्लेसिस कैप्टन वाइस कैप्टन की एक परफेक्ट मटेरियल होने वाले हैं आज, क्योंकि इस टीम के खिलाफ भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, इस बने के ऊपर भी रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है और रिसेंट फॉर्म तो काफ़ी शानदार है, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप इस मैच में डुप्लेसिस को कैप्टन कर सकते हो। आप वाइस कैप्टन अगर धवन खेलते हैं तो आप धवन को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, आप सैम कुरन को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।